Hello guys, welcome to study Swot. Japan ने अब अपनी नेवी को मजबूत करने का फैसला किया है। जापान के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा ने कहा कि जापान को तत्काल अपनी सैन्य क्षमताओं को मजबूत करने की आवश्यकता है, क्योंकि North Korea लगातार अपनी सैन्य क्षमताओं को बढ़ाने में लगा है और North Korea के किसी भी हरकत का जवाब देने के लिए जापान को पहले से तैयार रहना चाहिए। तो आइए जानते हैं कि जापान को North Korea के अलावा और किन किन देशों से खतरा है, और यह भी डिस्कस करेंगे कि जब अमेरिका जापान को पहले से ही सुरक्षा की गारंटी दे चुका है तो फिर जापान अपनी सैन्य क्षमताओं को बढ़ाने में क्यों लगा है। इससे पहले आपसे यह प्रश्न है कि किस स्टेट असेंबली ने स्टेट विजिलेंस कमीशन को डिजॉल्व करने के लिए एक बिल पारित किया है? कर्नाटक, पंजाब, गोवा, महाराष्ट्र। इसका उत्तर आप कमेंट सेक्शन में जरूर दें। सही उत्तर की जानकारी मैं वीडियो के अंत में दूंगा। रूस ने जिस तरह यूक्रेन पर हमला कर दिया, उससे यह तो स्पष्ट हो गया है कि कोई भी देश किसी को कितना भी मदद करने की गारंटी दे, लेकिन वह बदले में अपनी सेना नहीं उतार सकता। जब तक कोई भी कंट्री खुद से युद्ध लड़ने में कैपेबल नहीं हो, वह किसी भी युद्ध में दूसरे देशों की मदद पर ज्यादा दिन नहीं टिक सकता। 1945 के बाद से अमेरिका जापान को सुरक्षा मुहैया कराता आया है, लेकिन इस दौरान जापान ने किसी भी अन्य देश के साथ युद्ध नहीं लड़ा। जापान का तीन देशों के साथ हमेशा तनाव बना रहता है, North Korea, रूस और चाइना, और ये तीनों देश परमाणु शक्ति संपन्न हैं। इन तीनों के पास ऐसी ऐसी मिसाइलें मौजूद हैं जो धरती के किसी भी कोने में परमाणु हमला कर सकते हैं। अगर जापान पर इन तीनों कंट्रीज में से किसी एक ने भी हमला किया और अगर अमेरिका जापान के पक्ष में लड़ने के लिए आ भी गया, तो चीन, रसिया और North Korea अमेरिका को परमाणु हथियारों के दम पर ब्लैकमेल कर सकते हैं। और अमेरिका को भी यह बात अच्छे से पता है कि अगर वह डायरेक्टली रसिया, चाइना या North Korea में से किसी एक से भी उलझता है, तो इस बात की पूरी संभावना है कि अमेरिका के खिलाफ परमाणु हथियारों का इस्तेमाल किया जाएगा, क्योंकि कन्वेंशनल वॉर में कोई भी अमेरिका का सामना नहीं कर सकता। परमाणु युद्ध के खतरे को देखते हुए मजबूरन अमेरिका को जापान से पीछे हटना पड़ेगा और फिर जापान की जो स्थिति अभी है उससे यह तो स्पष्ट है कि वह अपने दम पर किसी भी देश का सामना नहीं कर सकता। रसिया ने जब यूक्रेन पर हमला किया तो अमेरिका ने यूक्रेन की मदद तो की, लेकिन उसने यूक्रेन को वो हथियार नहीं दिए जो रसिया की धरती को निशाना बनाए। अमेरिकी हथियारों की मदद से यूक्रेन खुद को केवल डिफेंड ही कर पाया है, वो भी अपने चार प्रांतों को गंवाने के बाद, जबकि रसिया ने यूक्रेन के खिलाफ अपनी पूरी क्षमता का इस्तेमाल भी नहीं किया है। जंग की शुरुआत में अमेरिका और नाटो कंट्रीज ने तो यूक्रेन की खूब मदद की, लेकिन बाद में नाटो कंट्रीज में ही मतभेद सामने आने लगे और जर्मनी और फ्रांस में नाटो के खिलाफ प्रदर्शन भी किए गए। फ्रांस में तो यह भी मांग उठने लगी कि फ्रांस नाटो से बाहर निकल जाए। अब तक अमेरिका यूक्रेन को 18 बिलियन डॉलर से अधिक की मदद कर चुका है और अब अमेरिका में भी यूक्रेन युद्ध के खिलाफ प्रदर्शन हो रहे हैं।
अमेरिका ने भी यूक्रेन से कहा है कि यूक्रेन रसिया से बातचीत करने पर फोकस करे और अंत में यूक्रेन को रसिया से बातचीत करनी ही पड़ेगी, क्योंकि रसिया युद्ध में पीछे हटने के मूड में नहीं है और लंबी लड़ाई लड़ने की तैयारी कर रहा है। इस वैश्विक घटनाओं को देखकर जापान भी यह समझ गया है कि अगर समय रहते सुरक्षा के उपाय नहीं किए गए तो उसे भी यूक्रेन की तरह सभी देशों से हथियार देने की गुहार लगानी पड़ेगी। जापान अगले पाँच वर्षों में अपने सैन्य बजट को बढ़ाकर दोगुना करना चाहता है। वर्तमान में जापान का डिफेंस एक्सपेंडिचर 39 बिलियन डॉलर है। जापान ने यह घोषणा की है कि वह अपने बजट का 2% डिफेंस पर खर्च करेगा। Japan counter strike capability develop करने पर जोर दे रहा है, क्योंकि नॉर्थ कोरिया और चाइना के पास ऐसे मिसाइल मौजूद हैं जो मिनटों में जापान पर हमला कर सकते हैं। हाल ही में नॉर्थ कोरिया ने जापान के ऊपर से एक बैलिस्टिक मिसाइल फायर कर दिया था, जिसके बाद पूरे जापान में इमरजेंसी अलर्ट जारी किया गया था। तो वीडियो की शुरुआत में मैंने यह प्रश्न पूछा था कि किस स्टेट असेंबली ने स्टेट विजिलेंस कमीशन को डिजॉल्व करने के लिए एक बिल पास किया है। तो पंजाब विधानसभा ने स्टेट विजिलेंस कमीशन को डिजॉल्व करने के लिए एक बिल पारित किया है। तो ये है इस वीडियो का इन। आशा करते हैं आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल study swot को सब्सक्राइब करें। Thanks to all of you.